अभी हम लोगों ने देखा बच्चों कि जब कभी किसी सब्सटेंस के सॉलिड फॉर्म को लिक्विड फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म को वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो उसकी entropy बढ़ जाती है, और उसके पीछे रीज़न क्या होता है, इरेगुलरिटी बढ़ जाती है। हम लोगों ने अभी एक ग्राफ भी देखा था बच्चों, इसमें कुछ एक सम्स भी देखे हमने। हम बात कर रहे हैं उसी पर बेस्ड बच्चों ट्राउटन रूल के बारे में। ट्राउटन रूल क्या कहता है कि किसी भी, अ, लिक्विड की जो entropy ऑफ वेपराइजेशन है बच्चों, वाष्पन की entropy जो है, what is mean by entropy of vaporisation बच्चों, अभी आप लोगों ने सम करे थे जिसमें आप लोगों ने वाटर की entropy में चेंज या डाइथाइल ईथर की entropy में चेंज के बारे में बात करी थी बच्चों। तो entropy ऑफ वेपराइजेशन क्या बच्चों, जब भी कभी किसी सब्सटेंस की आप लिक्विड फॉर्म को वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करते हो तो entropy में जो परिवर्तन आता है बच्चों, that we call as entropy of vaporisation, वाष्पन की entropy. और entropy ऑफ वेपराइजेशन क्या होगी, सिंपल सी बात है बच्चों, entropy ऑफ वेपराइजेशन होगी change of enthalpy during the process of vaporisation upon temperature. भाई किसी भी फिजिकल स्टेट के चेंज के समय entropy में परिवर्तन कुछ ऐसा आता है, आप जानते हैं बच्चों। एनीवेज, सो ये जो ट्राउटन रूल है वो ये कहता है बच्चों कि किसी भी, अ, लिक्विड की, अ, जो entropy ऑफ वेपराइजेशन है वो समवाट 88 जूल पर मोल पर केल्विन के पास होती है। लगभग लगभग in most of the cases that you will, uh, you will find that entropy of vaporisation जो है बच्चों वो 88 जूल पर मोल पर केल्विन के लगभग लगभग बराबर होती है। भाई हल्का फुल्का चेंज हो सकता है, जैसा अभी आप लोगों ने आपकी कॉपी में लिखा हुआ ही होगा बच्चों, थोड़ी देर पहले ही आप लोगों ने एक सम करा जिसमें आपने डाई इथाइल ईथर की entropy ऑफ वेपराइजेशन निकाली थी और वो समवाट 84.42 के आसपास आई थी, आपकी कॉपी में लिखा हुआ है बच्चों, चेक कीजिए। तो ये रूल यही कह रहा है कि इन अधिकांश द्रवों में, अ, जब उनको वाष्पित फॉर्म में परिवर्तित किया जाता है, जब उनकी वेपर फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, तो जो entropy ऑफ वेपराइजेशन आता है वो समवाट 88 जूल पर मोल पर केल्विन के आसपास आता है। मतलब एक मोल लिक्विड फॉर्म को अगर मैं वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा, यदि बच्चों मैं एक मोल लिक्विड फॉर्म को यदि मैं वेपर फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा, then I will be requiring this much amount of heat, मुझे लगभग 88 जूल हीट लगेगी। अ, आप जो है साहब अधिकांश, जैसे आप बेंजीन ले लीजिए, आप डाइथाइल ईथर जैसे एग्जांपल के तौर पर बताएं या कोई और भी लिक्विड लेते हैं, तो आप अधिकतर ये पाएंगे कि जो entropy ऑफ वेपराइजेशन है इतनी होती है। मतलब एक मोल लिक्विड को वेपर फॉर्म में कन्वर्ट किया, ऑलमोस्ट जो entropy जो एनहांस हो जाती है बच्चों, that is almost enhance by 88 joule. एक बात। दूसरी बात बच्चों, यहाँ पर अधिकांश और अधिक से अधिक देखिए एग्जैक्टली इक्वल तो नहीं होती बट लगभग इक्वल होती है। And in most of the cases I will find that this lies somewhere, ये इस रेंज में आती है बच्चों, 88 प्लस माइनस 5, यानी कि 83 से लेकर 93 के बीच होती है। भाई लिक्विड की जो entropy ऑफ वेपराइजेशन है वो मिनिमम से मिनिमम कितनी होगी, 83, और मैक्सिमम से मैक्सिमम कितनी होगी, 93। भाई वो जो entropy ऑफ वेपराइजेशन है that will lie somewhere in between 83 and 93, वो लगभग लगभग 83 और 93 के बीच होगी बच्चों।
जैसे मैंने बताया आपको भी अभी हमने डाई इथाइल ईथर का केस किया तो उसमें 84 आई थी। तो अधिकांश लिक्विड्स की entropy ऑफ वेपराइजेशन इस रेंज में आती है। तो ट्राउटन रूल तो बड़ा सिंपल सा है, अगर आप मोस्ट ऑफ द केसेस में for most of the liquid entropy of vaporization is 88 joule per mole per kelvin. But there are some liquids बच्चों which do not follow Trouton rule. ऐसे कुछ लिक्विड्स हैं हमारे पास में, जैसे एग्जांपल के तौर पे बच्चों वाटर ले लीजिए, जैसे एग्जांपल के तौर पे बच्चों डाई इथाइल ईथर ले लीजिए। इनकी entropy ऑफ वेपराइजेशन जो होगी बच्चों, इनकी वाष्पन की जो entropy होगी वो काफ़ी ज़्यादा होगी, वो, वो 88 से काफ़ी ज़्यादा होती है। जैसे अभी हम लोगों ने वाटर का केस किया था बच्चों, उसमें 109.38 आई थी। आपकी कॉपी में लिखा हुआ, आप गौर कीजिए, पन्ने पलटाइए, अभी थोड़ी देर पहले किया आपने बच्चों। Entropy of vaporization of water जैसे निकाली तो वो 109 आई बच्चों, तो वो, वो 88 से काफ़ी ज़्यादा है भाई। जैसा मैंने बताया कि मोस्ट ऑफ द केसेस में that lies somewhere in between 83 and 93, but कुछ केसेस ऐसे हैं जिनमें वो नहीं मिलती है। जैसे ये एग्जांपल देखिए बच्चों, इथाइल अल्कोहल है, वा-, वाटर है, और ढेरों एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे बच्चों जिनमें ट्राउटन रूल फॉलो नहीं होगा, जिनमें entropy 88 से काफ़ी ज़्यादा होगी। और ऐसा क्यों होता है इस बारे में हम बात करें। आप चाहें तो खुद भी सोच सकते हैं वीडियो को पॉज करके कि क्या ऐसा होता होगा। होता ऐसा है साहब कि, अ, ये जो लिक्विड्स हैं बच्चों, these are not those regular type of liquid, ये बिल्कुल वैसे के वैसे लिक्विड नहीं है जैसे बाकी सब होते हैं, क्योंकि इनमें क्या होता है बच्चों, इनमें इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, अंतर आणविक हाइड्रोजन आबंधन होता है ना। Because of that intermolecular hydrogen bonding, intermolecular hydrogen bonding के कारण क्या होता है बच्चों, these molecules are highly stable, काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होते हैं ये भाई, इनमें इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। और इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने के कारण क्या होता है बच्चों, ये नॉर्मली जो लिक्विड होते हैं उससे ज़्यादा स्टेबल हैं, उनमें स्टेबिलिटी ज़्यादा है। और स्टेबिलिटी ज़्यादा क्योंकि मॉलिक्यूल पास पास में है। तो जैसे देखिए एक एग्जांपल के तौर पे आप जानते हैं बच्चों, सॉलिड की entropy कम होती है, लिक्विड की entropy ज़्यादा होती है और गैस की entropy और ज़्यादा होती है। तो कुछ ऐसा ग्राफ बनता है बच्चों, आप लोगों ने देखा अभी थोड़ी देर पहले ये। अब हुआ क्या बच्चों, नॉर्मली किसी लिक्विड की entropy ये होना चाहिए थी, suppose this axis is representing entropy. Now normally किसी लिक्विड की entropy जो है साहब वो कहीं यहाँ आना चाहिए, यहाँ आना चाहिए, लेकिन और वेपर की entropy समवॉट कहीं आना चाहिए। ऑफ कोर्स इसमें कोई डाउट नहीं है बच्चों की लिक्विड से ज़्यादा होगी वेपर की, तो ये साहब ऐसा रहेगा। लेकिन जो इथाइल अल्कोहल है या वाटर है बच्चों, इनकी विशेषता क्या होती है, ये इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण थोड़ी सी स्टेबिलिटी गेन कर लेते हैं, और स्टेबिलिटी गेन कर लेते हैं इसलिए इनमें इतनी इरेगुलरिटी नहीं होती जितनी कि नॉर्मली दूसरे किसी लिक्विड में होती है। नॉर्मली दूसरे किसी लिक्विड में होती है, इसीलिए क्या होता है बच्चों, इनकी स्टेबिलिटी थोड़ी ज़्यादा है, और स्टेबिलिटी ज़्यादा है मतलब entropy कम है।
अरे भाई इर्रेगुलरिटी ज़्यादा तो entropy ज़्यादा। अब इनमें क्या हो रहा है, नॉर्मली किसी दूसरे लिक्विड के कंपैरिजन में इनमें स्टेबिलिटी ज़्यादा है और स्टेबिलिटी ज़्यादा है मतलब entropy कम है। सो अगर किसी लिक्विड की entropy समवॉट यहाँ आना चाहिए थी तो इनकी इससे कम आएगी। तो अगर नॉर्मली किसी लिक्विड में जो चेंज जो है बच्चों वो समवॉट 88 के आसपास आता है तो यहाँ जो चेंज आएगा बच्चों वो 88 से ऑब्वियसली आप देख रहे हैं ये फासला बड़ा है तो ये 88 से काफ़ी ज़्यादा आएगा, मे बी हंड्रेड आ जाए और ज़्यादा आ जाए, कुछ इस तरह से बच्चों। तो यही कारण होता है कि ऐसे तमाम लिक्विड, जैसे कि मैंने कुछ उदाहरण लिखे, आप लोगों ने बॉन्डिंग में और भी ऐसे एग्जाम्पल पढ़े बच्चों जिनमें इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है। So those liquids which are stabilise और in which intermolecular hydrogen bonding exist, those liquids are relatively more stable, जैसा कि आप देख रहे हैं। और स्टेबिलिटी ज़्यादा है मतलब सिस्टम में रेगुलरिटी ज़्यादा है, रैंडमनेस कम है और इसीलिए इनकी entropy कम है। तो जहाँ किसी लिक्विड में फासला यहाँ से यहाँ तक का होता है वो फासला यहाँ ज़्यादा होगा, इसीलिए बच्चों यहाँ पर entropy में चेंज भी ज़्यादा आएगा। तो स्वाभाविक बात है बच्चों। और हालांकि हम लोग ये जो बात कर रहे हैं बच्चों वो पर मोल के लिए बात कर रहे हैं। Entropy is not an intensive property, you must note बच्चों, entropy is an extensive property, क्योंकि ये एक मोल के लिए आप लोग निकाल रहे हैं बच्चों। अगर आप अमाउंट चेंज कर देंगे, if you change the amount, आपने फार्मूले में देखे अभी थोड़ी देर पहले बच्चों, तो उन सब में एन लिखा हुआ था, नंबर ऑफ मोल्स। ऑब्वियस सी बात है बच्चों, entropy जो होगा that would be an extensive property, वो एक विस्तीर्ण गुण होगा। विस्तीर्ण गुण एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी क्या होता है, इस चैप्टर के बिल्कुल बिगिनिंग में आप लोगों ने देखा कि अगर मान लीजिए वो सिस्टम में कितना अमाउंट है मैटर का उस पर डिपेंड करती है तो फिर वो एक्सटेंसिव, और उस पर डिपेंड नहीं करती तो फिर वो इंटेंसिव। तो अनडाउटेडली बच्चों ये तो एक एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी होगी। और secondly it is not a state function. अलग अलग प्रोसेस में आपने देखा आइसोथर्मल प्रोसेस में, आइसोबैरिक प्रोसेस में, आइसोकोरिक प्रोसेस में, तमाम तरह के डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस में बच्चों जो entropy है वो डिफरेंट आ रही है, उसका फार्मूला डिफरेंट आ रहा है। So you must also note one more thing बच्चों कि entropy is not a state state function. वो अलग अलग प्रोसेस में, भाई अगर हर तरह की प्रोसेस में एक ही बात रहती तो आप बोलते हैं कि साहब entropy जो है वो एक स्टेट फंक्शन है, लेकिन अलग अलग केसेस में अलग अलग आ रही है। और एक और बात लगे हाथों बच्चों बता दूं मैं आपको, अगर कोई एडियाबैटिक प्रोसेस ले लेते हैं आप, if you talk about an adiabatic process, तो एक एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या होगा बच्चों, एडियाबैटिक प्रोसेस में क्यू जो होता है वो जीरो होता है, मतलब delta H change of enthalpy zero होता है। इसीलिए बच्चों हम बोल सकते हैं जो चेंज ऑफ entropy होगा वो जीरो होगा। एडियाबैटिक एक्सपांशन हो, एडियाबैटिक कंप्रेशन हो, कुछ भी हो, एडियाबैटिक अगर है so there is no exchange of heat between the system and surrounding. System और सराउंडिंग के बीच में कोई हीट का एक्सचेंज नहीं होगा, और जब हीट का कोई एक्सचेंज नहीं होगा तो चेंज ऑफ entropy जो कितना होगा बच्चों, जीरो होगा।